Hello civil engineers and my dear students, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब बहुत बढ़िया होंगे और इस इंडस्ट्री के अंदर अच्छा कर रहे होंगे। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं कि हमारी जो फाउंडेशन की जो ड्राइंग होती है, यानी कि जो हमारी रॉ फाउंडेशन होती है, उसकी ड्राइंग को हम किस तरह से रीड करते हैं, क्योंकि अगर आपको ये चीज़ नहीं आएगी तो सॉरी टू से दैट आप कहाँ कहीं पर भी आप यहाँ पर काम नहीं करवा पाएंगे। ठीक है, तो आज हम उसी के बारे में पूरा डिटेल के अंदर बात करेंगे कि कहाँ कौन सी किस तरह से उसको रीड किया जाता है, कहाँ पर किस चीज़ को हमको लेना है, क्या चीज़ लेना है, क्या चीज़ नहीं लेना है, किस तरह से रीड आउट करना है। तो आज हम वही चीज़ इस सेशन के अंदर आज देखने वाले हैं। तो चलते हैं हम हमारी इस वीडियो में। दोस्तों जैसे कि आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर एक हमारी एक पूरा वाटर टैंक का आप देखो कि प्लान फाउंडेशन है। यहाँ पर आपको एक पूरा एलिवेशन दिया हुआ है, बट हमें इस चीज़ से अभी मतलब नहीं है, हमें इसका देखना है फाउंडेशन का पार्ट। जी, फाउंडेशन का पार्ट मतलब जो ये मेरा एलिवेशन आ रहा है, मुझे इस चीज़ के बारे में अभी देखना है। ये वाला जो पार्ट है इसका, इसके बारे में आज हम पूरा डिटेल में बात करेंगे कि किस तरह से हम इसको रीड आउट करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं। जैसे कि आप देखोगे कि सबसे पहले यहाँ पर जो हमारा वाटर टैंक होगा वो हमारा क्या है, वो हमारा सर्कुलर वाटर टैंक है। तो जब भी हम सर्कुलर वाटर टैंक करते हैं तो उसकी जो फाउंडेशन होती है दोस्तों वो क्या होती है, सर्कुलर वे के अंदर होती है। क्या हम हमें उसका जो एक्सकेवेशन करवाना होता है या पीसीसी करवाना होता है या जो भी हमें फाउंडेशन वगैरह डलवानी होती है उसके अंदर, वो हमें क्या करवानी होती है, वो हमें सर्कुलर के उसके अंदर हमें डलवानी होती है। ठीक है, तो यही चीज़ हम देखेंगे। जैसे कि आप देख रहे होगे यहाँ पर, जैसे मैं इसको थोड़ा सा और जूम करता हूँ कि आप ये कुछ ये डॉटेड लाइन देख रहे होगे यहाँ पर इस टाइप से, ये जो आप डॉटेड लाइन देख रहे हो। ठीक है, तो दोस्तों ये जो डॉटेड लाइन होती है ये हमारी काय की होती है दोस्तों, ये हमारी होती है पीसीसी। ठीक है, अब सबसे पहले इसके अंदर जब भी हम कोई भी सर्कुलर वर्क करते हैं तो इसके अंदर हमें क्या दिया जाता है, आपको पता होगा कि हमें रेडियस दिया होता है या फिर हमें उसका डायामीटर दिया होता है। ठीक है, तो हम यहाँ के फाउंडेशन की बात कर रहे हैं तो आप देखोगे यहाँ पर हमें दो डायामीटर दिए हुए हैं। ठीक है, सबसे पहले हम बात करें तो आप ये बाहर साइड का देख रहे हो यानी ये वाला जो पोर्शन है यानी कि एट नाइन डबल ज़ीरो डायामीटर दिया हुआ, यानी कि जो हमारा आउटर जो सर्कल दिया हुआ है, यानी कि किस सर्कल की मैं बात कर रहा हूँ, ये मैं इस सर्कल की बात कर रहा हूँ। तो ये जो पूरा सर्कल है मेरा, ये मुझे कितना दिया हुआ है दोस्तों, ये मुझे हमें दिया हुआ है कितना, एट नाइन डबल ज़ीरो। जैसे कि आप देखोगे तो एट नाइन डबल ज़ीरो इसका यानी कि एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड इसका डायामीटर यहाँ पर हमको दिया हुआ है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर ना हमारा पीसीसी अलग है। जैसे कि आप देखोगे तो यहाँ पर जो हमारा कट बना हुआ है वो हमारा इधर साइड बना हुआ है, ना कि हमारा पीसीसी में बना हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा आउटर डायामीटर है वो हमारा पीसीसी से अलग है, पीसीसी के लिए हमको अलग से वहाँ पर ऐड करना होगा। ठीक है, तो ये हमारा एटी, एटी नाइन हंड्रेड हो जाएगा। वहीं अगर हम इंटरनल डायामीटर की बात करें, ठीक है, अगर हम इंटरनल डायामीटर की बात करें तो वो जो डायामीटर है उसका, जो हमारा इंटरनल डायामीटर होगा वो हमारा अंदर वाला पार्ट होगा, यानी कि इस वाले पार्ट की अगर हम बात करें तो ये वाला जो पार्ट है मेरा वो इंटरनल डायमीटर है। तो ये आप देखो कि जो मैंने ब्लैक से करा हुआ है ये हमारा इंटरनल डायमीटर है, और जो हमने यहाँ पर रेड से दिखाया हुआ है वो हमारा क्या है, एक्सटर्नल यानी कि आउटर डायमीटर है, ठीक है। अब उसी के साथ साथ क्या है, यहाँ पर हमें पीसीसी भी दी है। पीसीसी कौन सी दी है, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको और बता देता हूँ, जो आप डॉटेड लाइन देख रहे हो तो ये जो हमारी पीसीसी है, यानी कि जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ आपको, जो मैं ब्लू से बता रहा हूँ, ठीक है, ये जो आप पार्ट देख रहे हो डॉटेड लाइंस का, तो ये हमारा क्या है, ये मेरा पीसीसी है दोस्तों। तो ये हमारा पीसीसी हो जाएगा। जो आप पूरा रेड से आप सॉलिड लाइन देख रहे हो, ये साइड मेरा आउटर डायमीटर हो जाएगा, और जो ब्लैक से देख रहे हो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा इंटरनल डायमीटर हो जाएगा, ठीक है। तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। अब उसी के साथ साथ यहाँ पर आप देख रहे होगे ये हमारा हो गया। अब इसके अंदर आप कुछ अंदर से भी देख रहे हो, यानी कि ये वाला जो पार्ट है ये भी आप देख रहे होगे, ठीक है। तो इसके बारे में भी हम बात करते हैं। तो ये हमारा जो कहलाता है वो हमारा रिंग बीम कहलाता है, यानी कि मैं किस पार्ट की बात कर रहा हूँ इसको मैं क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। तो इतनी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब हम बात कर रहे हैं इस वाले पार्ट की, यानी कि ये जो आपको दिख रहा है, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है आपका, ये हमारा क्या होगा, ये हमारा रिंग बीम का हो जाएगा, ठीक है, ये वाला पार्ट, और ये मेरा एक्सटर्नल उसका जो डायामीटर है रिंग बीम का वो हो जाएगा, और उसी के साथ साथ ये मेरा इस तरीके से हमारी रिंग बीम हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो पार्ट है हमारा, ये मेरा रिंग बीम का हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे कि ये मैंने जो पिंक से आपको दिखाया हुआ ये मेरा रिंग बीम हो जाएगा। अब आप देखोगे कि यहाँ पर अगर हम बात करें कि यहाँ पर सबसे पहले जो हमारा डायमीटर दिया हुआ था, यानी कि जो आउटर जो डायमीटर दिया हुआ था वो हमें कहाँ से कहाँ तक दिया था, वो हमें इस एक्सटर्नल यहाँ से लेकर यहाँ तक का मेरा क्या है, ये मेरा आउटर डायमीटर है, ठीक है। जैसे आप देखोगे तो ये मेरा आउटर डायमीटर हो जाएगा। फिर उसके बाद अगर हम इंटरनल की बात करें तो यहाँ पर अगर मैं इंटरनल की बात करूँ तो ये वाला पार्ट मेरा इंटरनल डायमीटर हो जाएगा, ठीक है। ये मेरा इंटरनल डायमीटर हो गया, यानी कि जो मैंने ब्लैक से बताया ये हमारा क्या हो जाएगा, इंटरनल डायमीटर हो जाएगा ये वाला पार्ट, ठीक है। और वहीं जो मेरा एक्सटर्नल है वो हमारा आउटर डायमीटर हो जाएगा, ठीक है। वहीं अगर हम बात कर रहे हैं, अब देखिए यहाँ से जो डायमीटर है, यानी कि जो मेरा सेंटर से लेकर इस यहाँ के सेंटर तक है, ठीक है, जैसे कि जो बीम रिंग बीम का जो हमारा सेंटर से लेकर इसके जो सेंटर तक है, तो ये मेरा जो डाया दिया हुआ, ये हमारा कितना डाया दिया हुआ, ये हमें 7200 डाया दिया हुआ। दोस्तों यहाँ पर सारी की सारी चीज़ें हमारी एम एम में दी हैं, तो ये भी हमारा एम एम में ही है। तो आप देखोगे 7200 डायमीटर। सबसे पहली चीज़ जो हमने रेड से किया हुआ है वो हमारा एक्सटर्नल डायमीटर हो गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक का, ठीक है। उसके बाद हमने इंटरनल डायमीटर देखा है जो कि 5100 है, और उसके बाद जो हमारा रिंग बीम का जो सेंटर से सेंटर जो हमारा डाया दिया हुआ है वो हमारा 7200 है। तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि अगर बिल्कुल आपको साइट के हिसाब से देखना है तो वो किस तरह से आपको दिखेगा। चलिए मैं दिखाता हूँ। जैसे कि आप यहाँ देख रहे होगे कि ये देखो आप, तो ये वाला जो पार्ट है इसको हम, हमने क्या बोला था, एक्स आउटर डाया बोला था, ठीक है। अगर मैं आपको कंपैरिजन करके बताऊं इसका तो आप देखोगे तो ये वाला जो पार्ट है मेरा, ठीक है, थोड़ा सा ये आ नहीं रहा है तो इसको आप सम-, समझिएगा इस तरह से। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो पार्ट था हमारा वो कितना था, ये हमारा था 8900, ठीक है, ये मेरा 8900 था, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट है मेरा कितना था मेरा, ये हमारा 8900 हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ का जो पार्ट है मेरा, ये वाला जो पार्ट है मेरा इंटरनल वाला, ये मेरा कितना है दोस्तों, ये अभी हमने देखा था ड्राइंग के हिसाब से 5100 था। ये देखिए ये वाला जो पार्ट है मेरा, ठीक है। तो ये जो मेरा डायामीटर है ये मेरा कितना हो जाएगा यहाँ पर, ये हमारा हो जाएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो डायामीटर है ये मेरा कितनी, कितना था, ये मेरा था 5100, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करें कि हमने जो सेंटर से देखा था, यानी कि ये हमारा सेंटर हो जाएगा और ये हमारा सेंटर हो जाएगा रिंग बीम का दोस्तों, ठीक है। तो रिंग बीम का जो सेंटर टू सेंटर जो डिस्टेंस था वो हमारा कितना हो जाएगा, वो हमारा 7200 यहाँ पर हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब हमारा, अ, एम एम में दिया हुआ है। तो यहाँ पर मैंने आपको अच्छी तरीके से बताया कि आपको अगर देखनी है कि किस तरह से हमें, अ, यहाँ पर, अ, करना होगा, ठीक है, तो किस तरह से हम रीड आउट करेंगे, तो मैंने आपको इमेज के थ्रू भी यहाँ पर अच्छी तरीके से बना के बता दिया है, ठीक है दोस्तों। अगर हम यहाँ पर पीसीसी की बात करें, ठीक है, तो आप जैसे देखोगे जो पीसीसी है हमारा यहाँ पर, जो देखोगे कि यहाँ से हमारा 100 एम एम हमें यहाँ पर एक्सटेंड करके दिया हुआ है, ठीक है। तो ये जो पार्ट है मेरा 100 एक्स, ये पार्ट मेरा कितना हो जाएगा 100 एम एम, यहाँ से भी हम एक्सटेंड करेंगे जो भी हमारा डायामीटर है, ठीक है। और जो हमारी जो थिकनेस भी है वो भी हमारी 100 एम एम है, ठीक है। ये आप देखोगे थिकनेस भी हमारी 100 एम एम और इसका जो रेशियो दिया वो one ratio two ratio four दिया हुआ है, ठीक है। तो इधर साइड से भी 100 एम एम हम एक्सटेंड करेंगे और इधर साइड से भी हमें यहाँ पर 100 एम एम एक्सटेंड करना होगा, ठीक है। तो यानी कि अगर हम डायामीटर की बात करें, यानी कि और अगर हम पीसीसी की बात करें तो यहाँ पर जब भी हम डायामीटर की बात करेंगे पीसीसी की, तो यहाँ पर हमारा जो डायामीटर है वो बढ़ जाएगा, यानी कि यहाँ से भी हमें 100 एम एम ऐड करना होगा और इधर साइड से भी हमें यहाँ पर 100 एम एम ऐड करना होगा। तो यहाँ पर हमारा जो पीसीसी का जो डायामीटर है वो हमें यहाँ पर मिल जाएगा। तो हम उसको जब भी हम उसको एक्सकेवेशन करवाएंगे तो हम यहाँ पर पूरा इस तरह से हम उसको लेके एक्सकेवेशन करवाएंगे। इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा भी लिया जाता है, हम देखेंगे जब हम उसका एक्सकेवेशन के बारे में देखेंगे तो किस तरह से हमें लेंगे वो हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो ये पूरा मेरा डायामीटर हो जाएगा। जब हमें पीसीसी करवाना है तो हमें ये पूरा हमें यहाँ पर पीसीसी करवानी होगी। तो दोस्तों यहीं अभी हम रोकते हैं कि हम आपको अभी यहीं तक दिखाते हैं कि इसी तरीके से हम फाउंडेशन की जो है यानी कि जो रिंग की है उस तरह से करते हैं। मैंने आपको यहाँ पर ड्राइंग के साथ साथ इमेजेस भी बताए कि हमारा किस तरह से यहाँ पर चीज़ें होंगी। तो अभी तक के लिए ये वीडियो यहीं रखते हैं, मिलते हैं बहुत जल्दी हमारे नेक्स्ट सेशन में। जब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।